हेलो स्टूडेंट्स, तो इसके पहले हम plant kingdom में सभी ग्रुप लगभग हो चुके, एल्गी, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म। आज हम Angiosperm की बात करते हैं और पीछे से आपको कनेक्ट करते चलें तो क्या ग्रेजुअल चेंज आता गया, क्या सब डेवलपमेंटल सीक्वेंस में रखे गए हैं। Algae, thallus body, embryo formation नहीं हुआ, thallus body means root leaf stem नहीं बना। ब्रायोफाइटा में रूट लीफ स्टेम नहीं बना, थैलस भी था, कभी-कभी डेवलप्ड तो root leaf stem like structure नहीं हुई, लेकिन रूट लीफ लाइक स्ट्रक्चर हुई जिनको हम clear cut root leaf stem नहीं कह सकते, लेकिन एम्ब्रियो बन गया एल्गी से एडवांस जो आया। फिर वो एक्वेटिक कहते थे मोस्टली, वहाँ पर हमने एम्फीबियंस कह दिया। टेरिडोफाइट्स को हमने टेरेस्ट्रियल कह दिया, और इसमें नई चीज़ क्या आ गई, रूट लीफ स्टेम आ गया। ब्रायोफाइट, थैलोफाइटा एल्गी में नहीं था, ब्रायोफाइटा में root leaf stem like structure आई, टेरिडोफाइटा में आ गया, और इसमें साथ साथ वैस्कुलर बंडल जाइलम और फ्लोएम आ गया था टेरिडोफाइटा में। जिम्नोस्पर्म में एडवांस चीज़ क्या आ गई, इसमें सीड आ गया। और बताएँ सीड तो आ गया, लेकिन वो सीड नेकेड था, सीड कवर्ड नहीं था। क्यों नहीं कवर्ड था? क्योंकि वो फ्रूट के अंदर नहीं बना था, ओव्यूल से सीड बनता है। और ओ जिम्नोस्पर्म Angiosperm केवल दो कैटेगरी ही प्लांट की है जिसमें ये बना था। अब हम बात करते हैं Angiosperm की। तो Angiosperm में आइए सीधे यहाँ पर चर्चा करते हैं। जैसा कि दिया गया है, unlike the, unlike the gymnosperm where the ovules are naked in the angiosperm are flowering plant. Angiosperm को फ्लावरिंग प्लांट भी कहते हैं। The pollen grains and ovules are developed in specialised structure called flower. तो जिम्नोस्पर्म Angiosperm दोनों में सीड तो हुए, लेकिन जिम्नोस्पर्म से के अगेंस्ट या डेवलप्ड कंडीशन में यहाँ फ्लावर आ गया और जिम्नोस्पर्म में फ्लावर नहीं था, तो इसलिए कहते हैं Angiosperms are flowering plants. तो इसमें जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर फ्लावर बनी उसमें आपको पार्ट आगे चल के फिर पढ़ना है फ्लावर की स्ट्रक्चर, इसलिए डिटेल अभी नहीं कर रहे हैं। तो इसमें जान लीजिए आपको रिवाइज करते हैं, सेपल, पेटल, पिस्टिल, स्टेमन, चार पार्ट होते हैं। तो सेपल और पेटल जो आउटर पार्ट हैं हेल्पिंग पार्ट्स हैं, मेन जो पार्ट इसके रिप्रोडक्टिव हैं वो स्टेमन और पिस्टिल हैं। तो पिस्टिल के अंदर आपने स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी कहा था, उसको भी हम छोड़ते हैं। ओवरी के अंदर ओव्यूल है और स्टेमन के दो पार्ट थे, एंथर और फिलामेंट। एंथर में पालन ग्रेन है, सीधे हम वहाँ से जोड़ते हैं। तो ये पालन ग्रेन कहाँ बन गया, स्टेमन के एंथर में, और ओव्यूल कहाँ है, ओवरी के अंदर। तो ये दो स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर जो बनी ये फ्लावर के अंदर बन रही, वहाँ पर भी बना था पालन ग्रेन जिम्नोस्पर्म में भी, लेकिन फ्लावर में नहीं बना था। और ओव्यूल यहाँ ओवरी के अंदर बनता है, वहाँ पर ओपन था और बाद में ओव्यूल ही सीड में कन्वर्ट हुआ था। तो चूंकि ओव्यूल ही नहीं कवर्ड था, किसी दूसरे स्ट्रक्चर के अंदर नहीं था, इसीलिए सीड नेकेड हो गया। यहाँ ओवरी के अंदर है और ओव्यूल ही सीड बनता है, ओवरी फ्रूट बन जाती है, सीड ओव्यूल के अंदर रहता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया Angiosperm. एंजियो दो वर्ड हैं, एक एंजियो और एक स्पर्म में सीड, यानी कवर्ड सीड वाले हैं। चलिए आगे चलते हैं। In angiosperm the seed are enclosed in fruit कह दिया गया, इसीलिए कवर्ड सीड वाला इनको कहा जाता है। The angiosperm are an exceptionally large group of plants occurring in wide range of habitat. इस Angiosperm के अंतर्गत जो प्लांट्स आते हैं इन डिफरेंट टाइप के हैबिटेट्स में रहते हैं और डिफरेंट टाइप की इनकी साइज भी है। Although these are the highly developed plant with respect to other plant regarding the different system present in the body of flowering plants. They range in size from the smallest Wolffia कभी कभी कहा जाता है, तो आप ये जान लीजिए कि वोल्फिया जो है ये सबसे स्मॉलेस्ट प्लांट है Angiosperm का, और इसी तरीके से सबसे जो टाल ट्री यूकेलिप्टस इसका एग्जाम्पल है, जिसकी हाइट जो होती है, टालनेस जो होती है, ओवर हंड्रेड मीटर तक हो सकती है। They provide us with food, fodder, fuel, medicines and several other commercially important products. अब सबसे बड़ी बात जो भी हमें बताना है इसके बारे में, Angiosperm के बारे में, वहाँ आपको एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसे जिनका स्पेशल कोई क्राइटेरिया उनको भले आप जानते रहें भाई वोल्फिया स्मॉलेस्ट है, यूकेलिप्टस जो है टॉलेस्ट है, Angiosperm, वो अलग बात है, लेकिन एग्जाम्पल आपको स्पेशली नहीं बताना, क्योंकि जिन प्लांट्स को आप जानते हैं, देखते हैं, जिससे आप अच्छी तरीके से फेमिलियर है, वो Angiosperm ही है। अगर आपसे बताएं, अभी सुबह जब ऑनलाइन क्लास की बात कर रहे हैं, हमने दो चार लोगों से कहा कुछ प्लांट का नाम बताइए, किसी ने नाम कहा, नीम कहा, मटर बताया, गुलाब बताया, जो भी कहे, तो जिनको आप जानते हैं जनरली वो एंजियोस्पर्मिक प्लांट है। तो एंजियोस्पर्मिक प्लांट के लिए आपको सबका एग्जाम्पल तो ध्यान देना, उसको याद करना है कि दो दो एग्जाम्पल जान लिए, लेकिन यहाँ पर कुछ मत याद कीजिए। जिनका प्लांट्स आप बिना याद किए जानते हैं वो सब फ्लावरिंग प्लांट्स हैं। हाँ, हमने एक बात ये भी कहा, फ्लावरिंग प्लांट का मतलब ये नहीं जानिए कि जिसमें फूल पाया जाता है, मतलब ऐसे भी प्लांट्स हैं जिनके फ्लावर को आप फ्लावर समझते ही नहीं हैं, तो वो मॉडिफिकेशन है डिफरेंट टाइप के फ्लावर्स की चर्चा, वो मार्फोलॉजी आप एंजियोस्पर्मिक प्लांट में चर्चा की जाएगी, आप नहीं समझते हैं तो वो भी हैं। जैसे आप कहें भाई गेहूं है, धान है, इसके फ्लावर आप नहीं समझ पाते हैं, लेकिन वो फ्लावरिंग प्लांट है। ऐसे आप कहेंगे पीपल का फूल कहाँ है, बरगद का फूल कहाँ है, तो इनमें ये भी फ्लावरिंग प्लांट में आते हैं। तो चलिए, They provide food fodder, एक कमर्शियल यूज है इसका, डिफरेंट टाइप से जितने भी अनाज आप होते हैं इन्हीं से आप पैदा करते हैं फाडर के रूप में, पशुओं का चारा के लिए, या जो लकड़ियाँ आप लाते हैं डिफरेंट टाइप के मेडिसिनल यूज के लिए जो प्लांट पार्ट्स यूज किए जाते हैं वो Angiosperms से आप यूज करते हैं। तो Angiosperm के बारे में यहाँ डिटेल नहीं जानना है, हम life cycle की तरफ धीरे धीरे बढ़ते हैं, वही आपको जानना है, क्योंकि इसकी रूट कैसे है, लीफ कैसा है, स्टेम कैसा है, इनमें क्या मॉडिफिकेशन से कितनी डिफरेंट वैरायटी है, इसके लिए एक अलग चैप्टर दिया गया है। यहाँ पर टू the point हमें बात करते हैं कि Angiosperm कॉमन प्लांट तो हो गए, फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, हाईली डेवलप्ड हैं, इनमें फ्लावर आ गया, सीड फ्रूट के अंदर बना, ये इतनी बात तो है, लेकिन ये दो टाइप के हैं, यानी इनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है कि angiospermic plants are of two type, dicotyledonous and monocotyledonous, दो टाइप के हैं। अब ये दो टाइप के जो है इनमें कई डिफरेंस हैं, ये भी आप नाइन्थ लेवल पर ही जान चुके हैं। फिर से एक बार हमें सिंपली कह देना है कि पहले हम रूट को लेकर के, लीफ को लेकर के, स्टेम को लेकर के अगर बात करें तो जो मोनोकाटिलेडनस है इनमें रूट जनरली एडवेंटिसस या फाइब्रस रूट होती है। डाइकाटिलेडनस प्लांट में ये टैप रूट होती है। और दूसरी चीज़ जो लीफ के अंदर विनेशन होता है तो मोनोकाटिलेडनस में पैरेलल विनेशन होता है, जबकि डाइकाटिलेडनस में रेटिकुलेट विनेशन पाया जाता है। ऐसे फ्लावर के बारे में कहा गया कि ये जो कैटेगरी दी गई इसको आप फ्लावर में समझेंगे, टेट्रामेरस, पेंटामेरस फ्लावर, इसको अभी हम डिटेल नहीं कर रहे हैं, लेकिन चूंकि टर्म आ गया तो जान लीजिए फ्लावर के जो डिफरेंट पार्ट हैं, सेपल हैं, पेटल हैं, स्टेमन है, पिस्टिल है, इनके नंबर के बेस पर चार चार रहते हैं तो टे-, टेट्रामेरस कहते हैं, पाँच पाँच हैं तो पेंटामेरस, अगर तीन हैं तो ट्राईमेरस कहते हैं। तो वो आगे फिर जानेंगे, उसकी चर्चा नहीं। हैविंग फोर are five members हो गया। The monocotyledonous on the other hand are characterise by single का नाम। सबसे इंपॉर्टेंट बात जिस बेस पर इसका नाम रखा गया कि ये मोनोकाटिलेडनस डाइकाटिलेडनस है कि मोनोकाटिलेडनस, कार्टिलेडनस का मतलब कार्टिलेडन वाला, मोनो मीन्स सिंगल और डाई मीन्स दो, तो मोनोकाटिलेडनस एक कार्टिलेडन वाला, डाइकाटिलेडनस दो कार्टिलेडन वाला। तो what is cotyledon? Cotyledon is the part of seed, ये सीड का पार्ट है। तो जिसके सीड में दो कार्टिलेडन होता है उन प्लांट्स को डाइकाटिलेडनस कहते हैं, और जिनके सीड में एक कार्टिलेडन होता है उसे मोनोकाटिलेडनस कहते हैं। तो ये मोनोकाटिलेडनस और डाइकाटिलेडनस का डिफरेंस आप कई लेवल पर जान गए। On the basis of number of cotyledon, on the basis of venation parallel और reticulate, on the basis of root, tap root और फाइब्रस रूट। तो ये डिफरेंट है, इनको जानते हैं। तो इसके आगे हम चलते हैं। अब कहाँ है द मोनोकाटिलेडनस हो गया, ये यहाँ पर छोड़िए, कुछ नहीं मिलता है, पालन मदर सेल। हाँ, अब आपको बात करना है, यहाँ से हम आते हैं Each stamen consist of, अब रिप्रोडक्शन के लिए हम सीधे आते हैं फ्लावरिंग प्लांट के स्टेमन और पिस्टिल पर। स्टेमन को बता दिया, ये सब स्पोरोफिटिक प्लांट है, ये पहले जानते रहेगा, यानी इनके सेल्स में जो क्रोमोसोम है वो पेयर में है, यानी डिप्लॉयड सेल से बने हुए हैं। तो जो डिप्लॉयड है, अभी हमने ऑनलाइन क्लास में बात करी थी कि हैप्लॉयड से डिप्लॉयड तब बनता है जब दो हैप्लॉयड सेल मिलती हैं, डिप्लॉयड से हैप्लॉयड तब बनता है जब मियासिस होती है। तो यहाँ पर स्टेमन के अंदर मियासिस डिवीजन होती है तो जाके पॉलन ग्रेन बनता है। ऐसे जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जिसको आपने पिस्टिल कह दिया, उसके अंदर ओवरी के अंदर ओव्यूल है, ओव्यूल के अंदर मियासिस के थ्रू हैप्लॉयड सेल बनती है। तो हैप्लॉयड और डिप्लॉयड सेल जो बनती है मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में, उनको हम माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर भी कहते हैं। ये आगे चल के डेवलप्ड स्ट्रक्चर जो बनाते हैं, डिफरेंट पार्ट इसके बनते हैं। माइक्रोस्पोर बनता है माइक्रोस्पोर मदर सेल से, माइक्रोस्पोर बनता है माइक्रोस्पोर मदर सेल से। ध्यान दीजिए, दोनों स्पोर मदर सेल में मियासिस होती है तब ये स्ट्रक्चर बनती है। अब इसके रिप्रोडक्शन में इनका क्या रोल है, तो जो अभी आपने जाना ओव्यूल के अंदर जनरली लिखा गया है, ओव्यूल है जे मेगास्पोर। एक मेगास्पोर जो होता है ये हैप्लॉयड होता है। एक मेगास्पोर मदर से चार हैप्लॉयड मेगास्पोर बनते हैं। एक मेगास्पोर मदर सेल में मियासिस होगा, चार मेगास्पोर बनते हैं हैप्लॉयड, और जनरली इसमें से थ्री ऑफ देम डीजनरेट, तीन खत्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, और एक जो होता है यही डेवलप होकर के एम्ब्रियोसैक बनाता है। एम्ब्रियोसैक में डिफरेंट टाइप के सेल्स हैं, इसको डिटेल बाद में भी जानेंगे, चूंकि यहाँ भी डिटेल नहीं दिया गया, लेकिन ये जान लीजिए इसी एम्ब्रियोसैक के अंदर एग सेल है और एंटीपोडल सेल हैं, पोलर न्यूक्लियाई हैं एम्ब्रियोसैक के अंदर, जो फंक्शनल मेगास्पोर से बना। चार में से तीन तो नष्ट हो गए, जो एक बचा उसी से एम्ब्रियोसैक बन गया। एम्ब्रियोसैक में एग सेल बनी, पोलर न्यूक्लियाई बना, एंटीपोडल सेल बनी। एक सेल के दाएं बाएं यानी तीन सेल का जो ग्रुप होता है, एक को एग सेल और दो अलग जो सेल होती है इन्हें कहते हैं सिनर्जिड सेल। एग सेल और सिनर्जिड सेल दोनों को मिलाकर एक साथ कहते हैं एग अपरेटस। तो एग अपरेटस कहाँ बना है? एम्ब्रियोसैक के अंदर। तो एक में ये अगर हम कहें यहाँ ये एम्ब्रियोसैक हो गया, तो इसमें एक साइड में तीन सेल यहाँ रहते हैं, इन्हें एंटीपोडल सेल कहते हैं। इधर एग अपरेटस होता है और बीच में पोलर न्यूक्लियाई है यहाँ पर।
इसकी स्ट्रक्चर यहाँ दी नहीं गई है, बाद में इसलिए जानेंगे। तो एंटीपोडल सेल तीन इधर एक किनारे एम्ब्रियो सैक में, इधर एक एपरेटस, एक एपरेटस में बीच वाली जो सेल है बड़ी, इसको एक सेल कहेंगे, इसको सिनर्जिड सेल, इसको सिनर्जिड सेल, और ये बीच में हो गया पोलर न्यूक्लियाई। ये स्ट्रक्चर जो बता रहे हैं ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सैक में बनी है। अब इनका रोल क्या होगा उस पर चर्चा करते हैं कि जब एंथर में जो पालन ग्रेन बने, वो पालन ग्रेन वहाँ से रिलीज होकर के पहुँचते हैं पिस्टिल पर, और पिस्टिल पर पहुँच करके इससे पालन ट्यूब निकलती है। पालन ट्यूब ओवरी के अंदर इंटर करती है स्टाइल से होती हुई, और इसी समय इसमें दो मेल गैमीट बन जाते हैं, और ये दोनों मेल गैमीट पालन ट्यूब के साथ साथ ओवरी में पहुँचे, ओवरी के बाद ओव्यूल में पहुँचते हैं, और ओव्यूल के अंदर भी एम्ब्रियो सैक में पहुँच करके ये दोनों मेल गैमीट रिलीज कर दिए जाते हैं, रिलीज कर दिए जाते हैं एम्ब्रियो सैक के अंदर। आप ये कंडीशन ऐसे देख सकते हैं, ये हो गई पिस्टिल, इसमें ये पार्ट है स्टिग्मा, ये है स्टाइल, ये है ओवरी। ओवरी के अंदर हो गया ओव्यूल, और ओव्यूल के अंदर ऐसे रहता है एम्ब्रियो सैक, और एम्ब्रियो सैक में यहाँ पर है एग सेल, जिसके बगल इधर और इधर एक एक सिनर्जिड सेल, और यहाँ पर हो गया पोलर न्यूक्लियाई। ये पोलर न्यूक्लियाई डिप्लॉयड है और बाकी सभी सेल हैप्लॉयड है, यानी हैप्लॉयड कितनी सेल? थ्री सेल्स इधर इस साइड में एक अपरेटस बनाई है, एक सेल और दो सिनर्जिड सेल, और तीन सेल इधर वाली सिनर्जिड सेल हैं, सॉरी एंटीपोडल सेल्स हैं, जिन्हें एंटीपोडल्स भी कहते हैं। अब ये मेल गैमीट यहाँ से आते हुए आ रहा है, यहाँ से पालन ट्यूब आई, पालन ट्यूब जाके एम्ब्रियो सैक के अंदर जाएगी, और पालन ट्यूब से जो उन्हें मेल गैमीट है इसी में रिलीज कर दिए गए। और ये मेल गैमीट जब रिलीज कर दिया गया, एक जाके मिल जाता है एग सेल से, एग सेल से मिल गया मेल गैमीट, ये टेंथ में ही पढ़े थे, मेल गैमीट से मिल गया। तो अब इसे कहते हैं ट्रू फर्टिलाइजेशन हो गया, बन गया जाइगोट। इसका रिजल्ट क्या होगा? जाइगोट का बनना, जाइगोट बन गया। और दूसरा भी एक मेल गैमीट बचा है, क्योंकि दो मेल गैमीट थे, एक मेल गैमीट जा करके मिल जाता है सिनर्जिड सेल से, और सिनर्जिड सेल से मिल जाता है, तो इसको भी हम प्रोसेस कहते हैं। इसका एक नाम ये है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, the other male gamete fuse with diploid secondary nucleus, उसी जो हम कहते हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस, जिसको न्यूक्लियर पोलर न्यूक्लियाई कहते हैं, दोनों मिलकर के सेकेंडरी न्यूक्लियस बनाते हैं, उससे मिल जाता है। तो इसका रिजल्ट होता है ट्रिप्लॉयड बनती है सेल, ट्रिप्लॉइड प्राइमरी, इसको प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस कहते हैं। ये ट्रिप्लॉइड या पीईएन बन गया। कैसे बन गया पीईएन? जब दूसरा वाला मेल गैमीट जा करके फ्यूज हो गया पोलर न्यूक्लियाई से, पोलर न्यूक्लियाई डिप्लॉयड बना लिए थे सेकेंडरी न्यूक्लियस को हमने कहा दो न्यूक्लियस के मिलने से बना था। तो सेकेंडरी न्यूक्लियस से जब मेल गैमीट बनता है, सेकेंडरी न्यूक्लियस टू एक्स है प्लस मेल गैमीट मिल गया एक्स, तो यहाँ पर बनता है पीईएन या प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस, जो कि हो गया थ्री एक्स, या इसको कहते हैं ट्रिप्लॉइड। तो जब मेल गैमीट किसी सेल से मिला, जनरली फीमेल गैमीट से मिलता है, तो आप कहते हैं फर्टिलाइजेशन हो रहा है। तो यहाँ पर दो किस्त में मिलता है, एक बार इससे सेकेंडरी न्यूक्लियस से एक फर्टिलाइजेशन ये हुआ, एक एक सेल से मिला वो भी फर्टिलाइजेशन हुआ। तो Angiosperms में फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस एक ही ओव्यूल में दो बार होती है, इसीलिए इसे कहते हैं डबल फर्टिलाइजेशन। समझ गए हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं, इसकी चर्चा फिर डबल फर्टिलाइजेशन है। अब हम बात करते हैं इसमें पूरी लाइफ साइकिल की प्रोसेस कैसे होती है। तो ये यहाँ पर इसके लाइफ साइकिल की बात करते हैं। लाइफ साइकिल पहले जान लीजिए क्या है कि लाइफ साइकिल का मतलब कि जब एक प्लांट से दूसरा प्लांट या उन्हीं उसकी ऑफ स्प्रिंग तैयार हो जाए, उसमें कौन-कौन सी स्टेप वाइज इवेंट्स होती हैं, तो वही डिफरेंट स्टेप का ग्रुप ही उसके लाइफ साइकिल का पार्ट बनता है। तो चाहे जब शुरू कर शुरू करते हैं किसी की लाइफ साइकिल तो उसकी मेन बॉडी से शुरू करते हैं, फिर क्या-क्या स्टेज I, तो उस स्टेज को अगर देखते चले तो यहाँ लाइफ साइकिल एक एंजियोस्पर्मिक प्लांट की बनाई गई है, देखने में लग रहा है जान लीजिए एक मस्टर्ड प्लांट है। तो ये हो गया, ये प्लांट हो गया एक एंजियोस्पर्मिक, और इस प्लांट में अब हम सबकी बात नहीं कर, रूट है, लीफ है, स्टेम, उसकी बात नहीं करते हैं। यहाँ से दो पार्ट को लिया गया, एक तो हो गया ये, यहाँ पर स्टेमन और पिस्टिल पर सीधे आते हैं। स्टेमन और पिस्टिल की जब बात करते हैं तो स्टेमन में क्या है, एंथर है, और पिस्टिल में तीन पार्ट, स्टाइल, स्टिग्मा, ये स्टिग्मा हो गई, ये स्टाइल हो गई, ये ओवरी हो गई। अब देखिए क्या बताएगा, सारे पार्ट डिप्लॉयड सेल से बने हैं। अब यहाँ एंथर के अंदर एक एंथर में जनरली चार कोने ऐसे इसकी स्ट्रक्चर होती है, तो ये पूरा मिला के हो गया एंथर, इसका एक पार्ट ये, एक कोना ये, एक कोना ये, यही कहलाता है माइक्रोस्पोरेंजियम। तो चार कोने चार माइक्रोस्पोरेंजियम है। और माइक्रो ऐसे ही इन फीमेल में भी जो अंदर आप कहते हैं ओव्यूल होता है, ओवरी के अंदर ओव्यूल, तो ओव्यूल ही आप कह सकते हैं इसका मेगा स्पोरेंजियम है। मेल में जो चारों कोने बता दिए ये माइक्रोस्पोरेंजियम है। तो मेगा स्पोरेंजियम, माइक्रोस्पोरेंजियम, देखिए मिलता जुलता वर्ड है, क्या है माइक्रोस्पोरेंजियम जिसमें माइक्रोस्पोर बनेगा, मेगा स्पोरेंजियम जिसमें मेगा स्पोर बनेगा। कैसे बनेगा?
बाई मियासिस, मियासिस होगी, और जिस सेल में मियासिस होगी उसे कहेंगे मदर सेल। तो माइक्रोस्पोरेंजियम में जो मदर सेल है उसे कहेंगे microspore mother cell. Megasporangium में जो मदर सेल है उसे कहेंगे मेगास्पोर मदर सेल। लेकिन मियासिस दोनों में होगी, तो जब मियासिस होगी तो माइक्रोस्पोर मदर सेल के मियासिस से जो सेल बनेंगी उन्हें कहेंगे माइक्रोस्पोर। अब ये मियासिस से बना, मियासिस से हैप्लॉयड सेल बनती हैं, तो ये हो गया हैप्लॉयड माइक्रोस्पोर। और ऐसे मेगा स्पोर मदर सेल में मियासिस होगी तो बनेगा मेगा स्पोर। अब डिप्लॉयड से हैप्लॉयड सेल बन गई, डिप्लॉयड से हैप्लॉयड सेल जो बन गई, अब इनका फ्यूचर क्या होगा आगे आते हैं देखते हैं। तो जो मेगा स्पोर बना था उसी मेगा स्पोर से अभी कुछ पहले हमने बताया था कि पूरा एम्ब्रियो सैक बन गया था, तो ये एम्ब्रियो सैक है। और यहाँ पर जो माइक्रोस्पोर बना था यही अल्टीमेट मॉडिफाइड होके पालन ग्रेन हो गया, और पालन ग्रेन से फ्यूचर में दो मेल गैमीट बनेंगे, पालन ग्रेन से दो मेल गैमीट बनेंगे। और यहाँ पर जो आपने बताया मेगा स्पोर बना उसे एम्ब्रियो सैक बन गया, और इस एम्ब्रियो सैक में यहाँ पर नीचे की ओर जो तीन सेल दिख रही हैं उसमें एक एक सेल है और बीच में ही सेकेंडरी न्यूक्लियस है, जो दो डॉट दिखाई गई है यानी डिप्लॉयड सेल है। अब ये एक मेल गैमीट इधर से जो बना, एक मेल गैमीट ये है, एक मेल गैमीट ये है, पालन ग्रेन से पालन ट्यूब बनी उसी में आ गया, और ये दोनों एम्ब्रियो सैक में जा करके इसके अंदर रिलीज हो जाएंगे, ये ट्यूब इसी में जाके मिल जाएगी। तो दो मेल गैमीट आए एक एम्ब्रियो सैक में, तो इसमें जब आ गए तो एक मेल गैमीट जा करके एग सेल से मिल गया और यहाँ पर बन गया जाइगोट डिप्लॉयड। डिप्लॉयड का मतलब ये यहाँ पर आइए, ये जाइगोट बन गया टू एक्स डिप्लॉयड। और एक जो मेल गैमीट बचा था, यहाँ पर देखिए दो मेल गैमीट, एक ये और एक ये, एक दोनों चले गए कहाँ, इसके अंदर एम्ब्रियो सैक में। एम्ब्रियो सैक कहाँ है, ओव्यूल के अंदर। अब एक मेल गैमीट जो है एग सेल से मिल गया, इससे मिल गया, तो बन गया जाइगोट, ये डिप्लॉयड सेल टू एक्स या कभी-कभी इसी को टू एन भी कहते हैं। अब एक मेल गैमीट बच गया, उसकी डिटेल यहाँ नहीं दिया गया है, उसकी चर्चा बाद में करेंगे। तो वो जा कर के मिलता है किससे, सेकेंडरी न्यूक्लियस से, और बनाता है प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस या पी ई एन। तो अगली जनरेशन लाने के लिए उसका डायरेक्ट रोल यहाँ पर नहीं है। तो जो जाइगोट बन गया, इसी जाइगोट में फिर डिवीजन होता जाएगा, माइटोसिस, सेल का नंबर बढ़ता जाएगा, दो चार आठ सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस दो छप्पन पाँच सौ बारह दस चौबीस, सेल ऐसे बढ़ती जाएंगे, डबल होती होते अंत में जाइगोट से एक स्ट्रक्चर बन गई, इसको कहते हैं एम्ब्रियो। ये एम्ब्रियो कहाँ बना, ध्यान दीजिए, ये एम्ब्रियो आपको लग रहा है कि यहाँ बनना चाहिए और सही बात बनेगा क्योंकि यहीं पर जाइगोट बना था एम्ब्रियो सैक के अंदर। एम्ब्रियो सैक कहाँ है? ओव्यूल के अंदर। तो ओव्यूल के अंदर ये चीज़ें हो रही हैं और ओव्यूल का ये पार्ट नहीं था, ओव्यूल का पार्ट एम्ब्रियो नहीं था। ओव्यूल की स्ट्रक्चर जब पढ़ते हैं तो उसमें जाइगोट नहीं था, तो जो नई नई स्ट्रक्चर बन गई और ओव्यूल की साइज भी थोड़ा मॉडिफाइड हो जाती है और उसके स्ट्रक्चरल पार्ट भी चेंज हो जाते हैं। अब ओव्यूल को ओव्यूल नहीं कहते, अब ओव्यूल को कहने लगते हैं सीड। तो इस प्रकार से और सीड इसके जर्मिनेशन से नया प्लांट बन जाता है। ये प्लांट बॉडी फिर से बन जाएगी। कहाँ से बन जाएगी? ये इससे बन जाएगी, इससे बन गया नया प्लांट। तो डायरेक्ट यहाँ एम्ब्रियोस दिखा दिया गया। तो एम्ब्रियो आप कहाँ देखते हैं? आप कह रहे हैं सीड के जर्मिनेशन से बनेगा। तो सीड का जर्मिनेशन होने का मतलब क्या है? सीड के अंदर ही एम्ब्रियो था और उसी एम्ब्रियो से जा करके ये बन गया नया प्लांट। अब आगे एक चर्चा हम कर लेते हैं जहाँ पर फिनिश करते हैं। ये लास्ट पार्ट है, plant life cycle and alternation of generation. तो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन समय ज़्यादा तो नहीं हुआ, चलिए थोड़ा सा, चलिए अच्छा यहीं पर फिनिश करते हैं, समय शायद लंबा हो गया। अब ये लाइफ साइकिल और अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन अभी एक छोटे में कह देते हैं ना, लंबा हो जाता, वैसे भी आप लोग देखते नहीं हैं पूरा, तो आपके लिए उबाऊ भी ना हो, ये भी समय कम नहीं, इसको देख लीजिए। अभी लाइफ साइकिल को एक दूसरे पार्ट में हम चर्चा करते हैं। धन्यवाद।